केरल के सीएम ने 33 एरपोर्ट को केंदर के अधीन बताते हुए ये दिखाने की कोशिश की कि यहाग सोने की तसकरी में राजय सरकार का नहीं बलकि केंदर का हाथ में, जबकि केरल गोल्ड स्कैम में सबूत और गवा पिनरई विज्यन के खिलाफ है। TFI पर आपका स्वागत है और मैं अनिमेश पांडे आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे केरल के मुख्यमंत्री ने विधान सभाचुनाओं में खुद की साख बचाने के लिए अपनी करनी का ठीकरा केंदर सरकार पर फोड़ने का प्रयास किया है। अपने मोटा भाई यानी अमिच शा इस समय फुल फॉर्म में है। केरल के दौरे पर आये थे। शंगु मुगहम में बीजेपी की केरल विजय यात्रा के समापन समारों में गरह मंत्री अमिच शा ने हिस्सा लिया और इस दौरान मेट्रो मैन ईश्री धरन भी मौजूद रहे। जंता को संबोधित करते हुए अमिच शा ने कहा ये केरल एक जमाने में विकास के लिए जाना जाता था। केरल निरक्षरता को सबसे पहले परास्त करने वाला राज्य था। और आज ये राज्य, LDF, UDF, इनके बारी-बारी के सत्ता के चकर में राजनीतिक हिंसा और भ्रष्टाचार का अखाड़ा बन गया है। लेकिन अमिच्शा यहीं पर नहीं रुके। उन्होंने आगे कहा, LDF और UDF के बीच एक healthy competition चल रहा है। केरल को आगे बढ़ाने के लिए नहीं, बलकि भ्रष्टाजार करने के लिए। जब UDF सत्ता में आती है तो solar घोटाला करती है, और जब LDF सत्ता में आती है तो वह dollar घोटाला करती है। यह दोनों ही घोटाले करने की स्परधा में लगे हुए हैं। यहां अमिच शा का इशारा स्पष्ट तोर पर केरल सरकार की देखरेक में हुए सोने और डॉलर की तसकरी की ओर था। अब ऐसे में पिनराई विजन कैसे चुप रहते। उन्होंने कहा तिरुवनंद पुरम एरपोर्ट तो पूरी तरह से केंदर सरकार के अधीन है। अगर करने वाले केंदरी प्रशासन को इस पूरे प्रकरन के लिए दोशी ठहराने का बचकाना प्रयास कर रहे हैं। सपष्ट है कि वो केरल के विधान सभा चुनाओं से पहले सोने की तसकरी के मामले से खुद का दामन साफ करने की कोशिश कर रहे हैं। परंतु सच्चाई से भला कौन ही बच पाया है। तिरुवनद पुरम एरपोर्ट पर कस्टम्स विभाग के अफसरों ने 30 किलो सोना जब्द किया था। जो डिप्लोमेटिक इम्मुनिटी का फाइदा उठाते हुए यूएई ले जाया जा रहा था। जाच परताल में UAE Consulate General के यहां पूर Public Relations Officer रह चुके सरित कुमार और पूर Consulate अधिकारी स्वपना सुरेश का नाम आया था। लेकिन सोने की तसकरी अकेले तिरुवनंत एरपोर्ट से ही नहीं बलकि कोची एरपोर्ट से भी होती थी। जिसके बारे में NIA के पास पुखता सबूत हैं और इसके साथ ही इस घोटाले में शामिल स्वपना सुरेश ने भी इस स्विकारा है कि यह पूरा घोटाला CM की देखरेख में हुआ था और UAE के Consulate से उनकी बराबर बच्चीत होती थी। कस्चम जवभाग द्वारा की गई पूचताच में स्वपना ने उजागर किया कि विजयन के साथ तीन अनिक कैबिनेट मंत्री भी इस पूरे प्रकरण में शामिल थे जिनमें केरल के विधान सभा अध्यक्ष पी श्री राम कृष्णन भी शामिल हैं। कस्चम जवभाग के हलफ नामे के अनुसार स्वपना सुरेश, CM विजयन और UAE कॉंसुलेट के बीच मध्यस्तता करती थी क्योंकि CM अर्भी नहीं बोलते हैं। काजपा के पास इस मुद्दे पर उनको घेरने का मौका ना मिल सके।